एंटी ए यूजिस नेट यानि निमिजनेट डाउनलोड इट उन गुगल प्ले स्टार हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूग चैनल निमिजनेट परोपे और दोस्तों आज फिर एक बार आपके लिए धमाकेदार वीडियो लेके आए हैं और इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको गैरेंटी से बोल रहा हूँ रिसर्च में आप ये दस कीवर्ड कर लेना और पहली बार में ही आपका नेट और जियारफ क्वालिपाई हो सकता है इन 10 कुशन को केवल एक सबद देख के आपको किस तरह से करना है ये सारी चीजी आज हम आपको बताने वाले हैं और रियली में बोल रहा हूँ दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख लेंगे तो आप एक बात कहेंगे कि सर आपने ये वीडियो पहले क्यों नहीं बनाई तो दोस्तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना और इस से पहले एक और वीडियो बनाई थी वो मैं आपको दिखा देता हूँ Research Aptitude में 25 कीवर्ड देख लो पेपर एक में 10 नंबर आपके पके और जिंदगी भर याद रहेंगे टॉपिक और मैंने आपको ऐसा क्या बताया है इन वीडियो में एक एक सब्द मैंने बताया केवल एक सब्द को देखते हैं आप पूरे किशन को कर सकते हैं पूरी राम कहानी आपको पढ़ने की ज़रूरतर नहीं है केवल एक सब्द से आप पूरा किशन कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना और हाँ एक और आप लोगों से मेरे को सिकायत है आप सभी दोस्तो वीडियो को देखते हैं उसको लाइक करते हैं लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक special paid course launch किया है complete study course for paper first, इस course में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, no.1 पे दोस्तों आपको all 10 unit study notes मिलेंगे, no.2 पे दोस्तों आपको all 10 unit की ad free videos मिलेंगी, no.3 पे दोस्तों आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question paper Hindi English मिलेंगे, no.4 पे दोस्त जो सबसे unique चीज़ आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने unit में से sub topic wise question भी अलग किये हुए है, जैसे कि research में हम बात करें, type of research, type of hypothesis, type of sampling इस तरह से हम बात करें, teaching में, type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी unit के sub topic wise question भी आपको अलग किये हुए मिलेंगे, no.6 पे दोस्तों आपको most repeated होने recorded मिलेगी, जो दोस लाइव class लेना चाहता है, वो लाइव ले सकता है, और जो recorded देखना चाहता है, वो recorded class भी देख सकता है, तो आपको किसी भी तरह की problem आते हैं, तो आप हमी वर्ट सकते भी contact कर सकते हैं, तो इसकी course की price हम बात करें, तो साथ से 8000 रुपए इसकी फीस बनत nominal, ordinal, interval और ratio scale, और उसके बाद में हम बात करेंगे दोस्तो, workshop, seminar और conference, और उसके बाद में हम बात करेंगे research ethics, इन सभी topic में मैं आपको एक-एक सब्द ऐसे बताऊँगा, जिनको देख के आप पूरा-पूरा question कर सकते हैं, चलिए दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं, nominal scale, ordinal scale, interval scale और ratio scale की, और इनको थोड़ा सा समझ भी लेते, उसके बाद में हम in question को करेंगे, जी देखिए, इसके अंदर क्या है, हमारा सबसे पहले है nominal scale है, nominal scale को हम किस तरह से याद करेंगे, कैसे हम इसको पहचानेंगे, इसके अंदर जो भी हमारे चीज होते हैं, उसको category में divide कर दिया जाता है, उसको नाम दे दिया जाता है, कुछ, तो इस तरह से उसको हम पहचानते हैं, जैसे मान के चली, यह हमारे racer है, यहां पर race लगा रहा है, runner है, तो इनको नाम दे दिया, यह 7 नमबर है, यह 8 नमबर है, यह 3 नमबर है और यहाँ पर और भी चीज़े हो सकते हैं जैसे किसी को category में divide कर दिया यह male है, यह female है, यह car है, यह bike है इस तरीके से नाम से संभोधित करते हैं उस चीज़ को या फिर category में divide करते हैं और उसके बाद में हम बात करते हैं ordinal scale की बात करते है ordinal scale के अंदर उसका order decide करते है यह पहले नमबर पे आया है, दूसरे पे आया है, तीसरे पे आया है या फिर उसको sequence में लगाते है, decreasing order में या फिर increasing order में यानि कि उसका एक order decide होता है उसके अंदर जैसे यहां पे आप देख सकते यह जो runner थे यहां पे इन्होंने race लगाई उसके बाद में इसका तीसरा स्थान आया इसका दूसरा इसका पहला स्थान आया और उसके बाद में हम बात करतें दोस्तों हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी दोस्तों ने कीवर्ट्स वाली वीडियो को बहुत ज्यादा प्यार दिया उसके लिए थैंक्यू इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम 10 अक्टूबर इवनिंग 8 प्यम एक क्लास लेके आ रहे क्लास आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा मज़ेदार धमाकेदार होने वाली है क्योंकि हम केवल एक घंटे में मोश इंपोरेंट कीवर्ड करेंगे टीचिंग एक जिससे आपको यह पता चल जाएगा कि एक्जाम में इसे कौन से सब्दों को ध्यान में रखना है जिन को द 2012 से लेके 2023 तक किशन हम करने वाले हैं तो बहुत ही जबरदस्ती एक लास होने वाली है अनकेडिमी पर एक लास होगी लिंक आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है तो जल्दी से इस क्लास को जरूर जोइन कर लेना चीक है तो थाइंक्यू थ प्रिशाइड किया जाता है जैसे कि 0 से लेके 10 स्केल है इसके अंदर आप देखते हैं कि जो ये बंदा है तीसरे नमबर पर ये जो बंदा आया है इसकी क्या पोजिशन रही है इसको 10 में से कितने नमबर मिले है आठ हमें से 8.2 इसको पॉइंटिंग दी गई है उसके पंदरा, पंदरा से लेके 20 तरीके से equal interval of time भी हो सकता है, कुछ भी चीज़े इसके अंदर हो सकती है, कहने का मतलब है interval होता है इसके अंदर, एक decide होता है उसके अंदर में से हमें position देनी है, आगे हम बात करते हैं, दोस्तों ratio skill की बात करते है, ratio skill के अंदर क्या है, कि actual में जो result टाया है, actual चीज हम बताते हैं, वह ये बंदा कितने मीटर तक दोड़ा, ये 15.2 मीटर तक दोड़ा, फिर ये 14.1 मीटर तक दोड़ा, और ये 13.4 मीटर तक दोड़ा, यहाँ पर actual जो चीज है, वो हम यहाँ पर बताते हैं, और इसको हम थोड़ा सा अच्छे से समझने की को करते हैं जैसे जेंडर हो गया यह यहां पर एक्जामपल दिये गए है जेंडर जैसे मैंने आपको बताया था मेल फिमेल की बात होगी रिलीजन की बात होगी पोश्ट कोड इनकी बात ही यहां पर हम करेंगे उसके बाद हम और्डिनल skill की बात करते है इसके अंदर जैसे exam की exam में number आगे ठीक है number 70 से 80 number आये है तो उसको हम क्या grade देंगे A grade दे दिया B grade दे दिया C grade दे दिया यह देखे यह grade होगी हमारे यह position आगी position मैंने आपको बताया था पीछे first position है second है third है कितनी position है वो हमने बता दी उसकी बाद यह हम बात करते है interval scale की बात करते है interval scale के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर temperature बता देते है आज का temperature वो किसके बीच में रही रहा 10 degree से लेके 15 degree के बीच में हमारा आज का जो temperature है वो रहने वाला है, इस तरीके से यहाँ पे interval होता है और ratio skill के अंदर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे हम exact जो चीज है न, वही चीज हम बताते हैं, हम पुछते हैं वही, राजस की height कितनी है, तो राजस की height बता देते हैं पांच फूट तीन इंच है, exact जो चीज है, exact ही वहाँ पर हम बताते हैं वहाँ पर weight बता देते हैं वही किसी ही चीज का ये weight है और अगर हमें time की बात करें, time बता देते हैं आज 2 बज़ के 4 मिनट हुए exact चीज है, exact चीज है यहाँ पर बताई जाती है और एक और चीज है दोस्तों इसके अंदर जो मैं आपको बता देता हूँ, हमारे लिए काफी important है देखी, ये बहुत ज्यादा important है, जो keyword आपको याद रखने exam के अंदर, सबसे पहले nominal scale के अंदर मैंने बताया आपको classification की बात करते हैं नाम से decide करते किसी चीज को और उसे category में divide करते हैं, जैसे male, female, car, wife हो गया, उसके बाद में हम बात करते है ordinal scale की, ordinal scale के अंदर classification भी होगा, plus में order होगा, order मैंने बताया था ना, first, second, third, उसके बाद में हम बात करते है interval scale की, interval scale के अंदर classification भी होता है, order भी हो सकता है, और एक चीज ओर होती है, इसमें equal unit होती है यह मैंने आपको होता है था ना, 5 से लेके 10, 10 से लेके, 15, 15 से लेके, 20 इस तरीके से equal unit इसके अंदर होती है फिर हम बात करते है, वेसो scale है वेसो scale एक ऐसा scale है दोस्तों इसके अंदर सभी scale की characteristics होती है, इसमें classification, order, equal unit भी होती है, और plus में absolute zero की बात इसके अंदर हम करते है frequency की बात करते है, जो हमारे पास actual data आया है उसी data को हम यहाँ पर बताते है जी, तो दोस्तों यह चीज आपने समझ ली, यह keywords आपने देख लिए यहाँ पर keywords मैं बता रहा हूँ classification हो गया, order हो गया equal unit हो गया, और absolute zero हो गया, अब इन ही के base पे आपको किस तर ऐसे question करने है वो मैं आपको बताऊंगा, और answer आप लोगों को देना है, question मैं दूँगा आपको ठीक है, जी, चलिए देखते हैं चलिए दोस्तों, अब हम इस से related जो भी question आई, उन सभी question को करके देखते हैं और जो दोस इनका right answer देगा, उनने मैं Malaysia के टूर पे लेके चलूँगा हाँ दोस्तों, Malaysia के टूर पे, चलिए जो सबसे पहला question है, इसमें हम देखते हैं the scale poses all the characteristics of nominal, ordinal and interval scale, ऐसा कौन सा scale है, जिसके अंदर सभी scale की विशेशताई होती है, मैंने आपको बताया था ना, अभी थोड़ी देर पहले बताया था तो इसका right answer क्या होगा, जल्दी सी comment box में answer दीजिए, जी मैं आपके answer का wait कर रहा हूँ क्या हो, वाओ, क्या बात, D answer दीए, आप लोग ने, बिल्कुल चाहिए, दोस्तो right answer इसका D होगा, जी ratio skills का right answer होगा, और ratio skill के अंदर सभी skill की विशेशताई होती है, very good, very good, जावास चलिए, अगला हम question करते हैं दोस्तो the kind of number which do not represent amount, but instead represent kind यह देखिए, इसके अंदर क्या कहता है, कि यह amount represent नहीं करता है, यह kind उसका परकार represent करता है different qualities, type और categories, यह उसकी different जो type है उसकी category है, वो represent करता है, category किसके अंदर represent की जाती है बताओ, मैं अभी बता के हैं आपको category और classification किसके अंदर किया जाता है right answer क्या होगा, comment box में लिखिए जी, तो बिल्कुल सही है दोस्तों, इसका right answer option भी होगा nominal scale, nominal scale के अंदर हम क्या बात करते हैं, classification और category की बात करते हैं very good way, very good दोस्तों, श्यावास बिल्कुल सही है, चलिए अगला हम question करते हैं दोस्तों match the column हमें करना है, match up करना है जी, और ये मेरे ख्याल से बहुत ही असान question है यह देखिए यह आया था हमारा 2 December 2019 evening shift में, सभी question आप देख सकते नीचे कौन सा question कब आया हुआ है और most important question आज आपको हम करवा रहे हैं, बहुत ही धम्मा के दार वीडियो है यह, देखिए nominal scale nominal scale के अंदर क्या होगा दोस्तों nominal scale के अंदर हमने बात की थी ना क्या होगा इसका right answer क्या होगा, classification होगा क्या इसका nominal के अंदर, आप बताना मेरे को नहीं पता वही, मेरे को नहीं पता ठीक है आप बताना, जी nominal का क्या होगा classification हो जाएगा उसके बाद हम बात करते है ordinal की बात करते है ordinal से order ordinal से क्या आता है हमारा order आता है जी तो ordinal के अंदर हमारा क्या है classification plus में order ये हो गया हमारा उसके बाद में हम बात करते हैं interval के अंदर क्या होता है interval होता है और equal units होती है इसके अंदर तो इसका क्या होगा interval के अंदर classification भी होगा order भी होगा और equal unit भी होगी इसकी और उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तो रेसो skill की बात करते हैं और रेसो skill के अंदर हमारे पीछे के जितने भी skill है उन सभी skill की विशेस्ता इसमें होती है तो right answer इसका यह देखिए रेसो का क्या हो जाएगा option one हो जाएगा तो इसका right answer देखिए एका क्या होगा थरी, एका थरी किसके अंदर है, इसमें एक क्या? तीन और चार के अंदर है जी और उसके बाद में करते है B का 4 ये रहा और C का 2 ये रहा और D का अमारा 1 ये रहा तो right answer क्या होना चाहिए दोस्तो right answer इसका 4 होना चाहिए न है न 4 होना चाहिए न चलिए इसका right answer हम देखते है right answer क्या होगा जी वाव क्या बात है very good very good शावास दोस्तो जी बिलकुल चाहिए right answer इसका 4 है और आगे हम इस related जो भी कुछन आए उन सभी कुछन को देखते हैं और मैं ये answer जो है hide कर देता हूँ आगे हम बात करते हैं दोस्तों ये फिर से कुछन आगया ये हमारा कुछन 2021 एक्जाम में आया है और आप देख सकते हैं किस तरह से हमारे एक्जाम में किशन रिपीट हो रहा है बार बार और क्या चीज़ क्या कीवर्ड्स हमें ध्यान में रखने हैं अब देखिए ये आगया हमारा इसके अंदर nominal पूछ लिया nominal के अंदर हम किस की बात करते हैं category की बात करते हैं और classification की बात करते हैं तो उसमें देखिए यहाँ पर है क्या कहीं पर category separate in value ranking हाँ ये रहा ये रहा ये रहा categorization ये देखिए ये रहा option 4 तो A का ये यहाँ पर match up हो जाएगा ठीक है ordinal के अंदर क्या करते हैं ordinal के अंदर order देते हैं order means 1,2,3,4,5,6 इस तरीके से order देते हैं उनको और इसको क्या कहते है rank भी तो कहते है ना rank भी कहते है तो इसका ये हो जाएगा ठीक है और उसके बाद में ये देख लिजी आप A का 4 A का 4 किसके अंदर है ये रहा हमारा और B का 3 किसके अंदर है ये रहा आपको ये आपके विलिए दो ही कर लेजी ठीक है ये दो करने से ही आपका right answer यहाँ पर आ गया है और इसका right answer देखें right answer क्या होगा वाव क्या बात very good वे very good चावास दोसों तो right answer इसका option 2 है और केवल ये दो option करने से ही हमारा question आ गया यहाँ पर तो देखें दोस्तों हमें question करने के लिए क्या चीज़ की जरूरत है मैं आपको बार बार बता रहा हूं एक minute रूगिए मैं इसको ये कर देता हू देखें nominal के लिए हमने एक सब्द याद किया था ना nominal के लिए classification याद किया था ordinal के लिए order याद किया था एक question के लिए एक सब्द याद करना है और 10 question के लिए आपको 10 सब्द याद करने है और इसी तरीके से सभी unit के अगर दोस्तों मैं आपको keyword बता दूं ठीक है research में ICT मे teaching में सभी में आपको keyword बता दूं तो आप सोच सकते हैं आपका काम कितना असान हो जाएगा और पहली बार में ही आपका natural jar qualify हो जाएगा जी तो ऐसे हमने notes बना रखे हैं सभी units के notes बना रखे हैं 2012 से लेके 2013 तक जो भी repeated question है most repeated question उनके topic wise और sub topic wise question हमने अलग-अलग किये हुए ह अगर आपको notes लेने हैं ये PDF लेनी है तो आप हमारा paid courses join कर सकते हैं लिंक आपको नीचे video description box में मिल जाएगा जी आगे हम बात करके दोस्तों ये किशना है था हमारा 6 December 2019 को आया था और इसके अंदर हमारा क्या है वो हम देखते हैं ये देखी इसके अंदर क्या है किशनायर and interview है और intelligence and aptitude test है aptitude test and value test अच्छे उसके बाद में last में देखी है हमारा speed and frequency test अब ये बताईए frequency किसके अंदर बात की थी थी खोड़ा सा सोची सोची frequency की absolute zero की बात जिसमें exact value हम बताते है वह इसकी ये value इसका वजन इतना है time दोसके 13 minute हुए है तो ये किसके अंदर हम करते थे ratio scale के अंदर करते थे क्या हम ratio scale के अंदर करते थे न और यहाँ पर देखे D का one किसके अंदर है D का one इसके अंदर ही देखी D का one इसके अंदर है और भी आप यहाँ पर देख सकते है nominal के अंदर क्या करते हैं किशनायर करते हैं interview के इंदर हम सब्दों का उपयोग करते हैं वहाँ पर आप order कर सकते नहीं कर सकते और interval भी नहीं कर सकते तो एक answer यहाँ पर क्या जाएगा nominal यानि की 4 एक आ 4 यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह आ रहा है तो आप देख सकते दोस्तों किस तरह से बिलकुल असानी से किशन हो रहे हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आ चाहते हैं कि आप लोग टीचिंग की, ICT की, Research की सभी यूनिट की वीडियो चाहते हैं तो आप comment box में मेरे को लिखिए हम आप आपके लिए ऐसे ही वीडियो फरी में बनाएंगे और अगर आपको यह notes चाहिए, study notes चाहिए, add-free video चाहिए, limo test चाहिए और बहुत कुछ चाह आप कर सकते हैं बिल्कुल असानी से, जी तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको यह समझ में आया होगा, अब हम बात करते हैं दोस्तों, अगले topic की बात करते हैं, अगला topic है दोस्तों हमारा ये है workshop, seminar और conference, जी workshop हमारी क्या होती है, seminar, conference क्या होती है, इन सभी के बारे हम जानते हैं, और क्या keywords हैं, उनको हमें ध्यान में रखना ज़रूरी है, सबसे पहले हम बात करते हैं, दोस्तों, workshop की बात करते हैं, workshop आपने देखा वज़े से, ITI वगरा करने जाते हैं, student तो वहाँ पर practically work करते हैं, है न, workshop के अंदर, वहाँ पर practically work करवाया जाता है, तो जहां पर hand- experience की बात हो, हाथों के देखें, दो तरह की चीज़ होती है, एक तो हमारी theoretically, यानि कि आराम से बैठके lecture सुन रहे है, theory सुन रहे है, तो वो तो क्या होगी हमारी theoretical work हो गया, और एक हम चीजे करके देख रहे हैं, अच्छे एक बात बताईए, अगर किसी बच्चे को 10 घंटे सेमिनार की बात करते हैं, सेमिनार जो होता है, दोस्तों आपने सुना होगा, कि आज हमारे college के अंदर सेमिनार है, आज स्कूल में सेमिनार हुआ, academy में वो teacher आ रहे हैं, आज सेमिनार करने आ रहे हैं, तो ज़्यादा तर जो सेमिनार होते हैं, वो educational purpose के लिए होते हैं, और इसके अंदर क्या होता है, दोस्तों lecture दिये जाते हैं, presentation दी जाती है, तो यह च सनातम कधिचार है, critical thinking जहाँ पर वाद विवाद की बात है, तो वहाँ पर हम idea और issues को discuss करते हैं, तो वहाँ पर हमारा क्या होगा, conference वहाँ पर हमारा right answer होगा, जी, और जो seminar है, seminar छोटे लेवल पर किया जाता है, और conference जो है, वो बड़े लेवल पर की जाती है, जी, चलिए, अब हम इस related, जो भी question आए, उन सभी question को देखते हैं, और जो keywords है, keyword को देखते हैं, कि ये keywords हमारे किस तरह से use हुए है, तो सबसे पहला question है, त्यार हो जाईए, Malaysia जाने के लिए, जो दोस्त right answer देगा, उसे मैं Malaysia के टूर पर ले चलूँगा, हाँ वही, मैं मजाग नहीं कर र ये किस के लिए होती है, ये यहाँ पे आप देखेंगे, एक conference for discussion on a topic नहीं, ये conference के लिए नहीं होती, और meeting for a discussion on a topic नहीं, जी, हमने क्या बात की थी इसके अंदर, हमने technically बात की थी है ना, hand on experience की बात की थी, practically work की बात की थी, तो इसके अंदर आप देखिए, देखिए, development of a skill और technique for solving a specific problem, ये देखिए, ये आगे ना, development of a skill, ये हमारा keyword यहाँ पे आगया, तो इस तरह से दोस्तों आप इसे याद कर सकते हैं, आपको keyword find out करना है, कौन सा सब्द है, जो हमारा इस paragraph में, इस question में use हुआ है, केवल उस सब्द को आपको देखना है, अगर वो सब्द है, त वही इसका option right होगा, तो right answer इसका क्या है दोस्तों, option 10 का right answer हो जाएगा, जी चलिए, अगला किशन हम करते हैं, जम, sorry दोस्तों, when academicians are called to deliver lecture or presentation to an audience on certain topic or a set of topic of education nature, तो यहाँ पे हमारा क्या right answer होगा दोस्तों, जहाँ पे हम academician आके, शिक्षविदा के lecture देते हैं, presentation देते हैं, तो वहाँ पे हमारा right answer क्या होगा, यह मैंने आपको बताया था ना, हमारे seminar बगेरा कहां होते हैं, कहां होते हैं, academy में होते हैं, school में होते हैं, college में होते हैं, और lecture, presentation कहां दी जाते हैं, seminar में दी जाते हैं, तो right answer क्या होगा इसका सेमिनार जी very good very good दोस्तों स्यावास तो दोस्तों इस तरह से आपको बिल्कुल असानी से question करने हैं बहुत ही अच्छे question आप कर सकते हैं आपको बस छोटे छोटे सब्द हैं उन सब्द को आपको ध्यान में रखना है जी चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों यह आगया हमारा in which of the following activity question number 5 है इस का आंसर आपको देना है comment box में मैं इस का आंसर नहीं बताऊंगा क्या होगा in which of the following activity potential for nursing creative and critical thinking is relatively greater तो ऐसी कौन सी विधाय है जिसके अंदर हम creative और critical thinking की बात करते हैं किस में बात करते हैं मैंने बताया था आपको अगर answer नहीं दिया ना मुक्का मारू अखींज के पीठ में मुक्का मारू आद दुबारा देख लेना चाहिए वीडियो मैंने कौन सा keyword बताया था creative और critical thinking के लिए यहां पर क्या होगा हमरा research summary होगा seminar paper होगा research conference होगा या फिर workshop होगा बताओ वही इसका comment में answer दीजिए question number five का मैं सभी के comment देख रहा हूं जी चलिए अगला question हम करते है वही a workshop is meant for workshop का उदेश से क्या होता है क्या मतलब होता है हमारी workshop का बताओ इसका right answer बताओ जल्दी से hand on experience listening to scholarly lecture lecture को सुमते हम या फिर hand on experience यानि कि हाथों के दवाया चीज़े कर करके देखते है क्या होगा इसका right answer तो यह सारी चीज़े मैं आपको बता चुका हूं बताओ इसका right answer बताओ किशन नमर पांच और छे का आंसर दीजिए क्या होगा जी चलिए अगला क्यूशन है दोस्तों which of the following are the characteristic of a seminar seminar की विशेस्ता ही क्या क्या है वो हमें बतानी है जी तो seminar के अंदर मैंने आपको क्या बताया था एक तो यह देखो academic instructions होता है इसके अंदर ठीक है सिक्सा के अंदर इसका उपयो Tenn Meter हो किया जाता है बहुत ज्यादा तो यह हो जाए हमारा एक तो उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर क्या हुआ है जी तो देखे एक option को देखके ये हमारे ये देखे ये seminar है seminar के लिए keyword क्या है हमारा academic है academic कहां पे हमारा a में है बस एक सब्द को देखके आप पूरा question कर दिया यार आप लोगों ने ये और किसी में option ही नहीं है तो right answer क्या होगा इसका option option no.4 इसका right answer होगा मैं answer भी यहाँ पर आपको दिखा देता हूं ये देखिए option no.4 इसका right answer है तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल असानी है तो ये सब कुछ हम आपको paid course में बता रहे हैं अगर आपको ये PDF चाहिए आपको पूरा study material चाहिए ad-free videos all 10 unit study notes 2012 से लेके 2023 तक सभी shift के question paper हिंदी इंगलिस में और topic wise और subtopic wise question हमने अलग-अलग की हुए है यहाँ पर आप देख सकते है research के अंदर जो type of scale है उसके question अलग करके workshop के अलग है और ethics के अलग है सभी question हमने सब topic wise भी अलग-अलग किये हुए है अगर आप इस तरह से त्यारी करेंगे ना दोस्तों paper first और paper second की तो आपका पहली वार में ही net और ज्यारफ क्वालिफाई हो जाएगा और paper first की guarantee हमारी है हम आपको ज्यारफ दिलवा के रहेंगे हमारा target सिर्फ एक है हम ज्यारफ लेके रहेंगे तो दोस्तों जल्दी से जल्दी आप हमारा paid course जोइन कीजिए link आपको नीचे video description box में मिल जाएगा जी और या फिर आप हमारी app निमीजनेट डाउनलोड कर लेना उसमें आपको सब कुछ मिलेगा दोस्तों जी चलिए अगला हम question करते हैं देखिए अगला question आगया हमारा in which are the following arrangement a wider spectrum of idea and issue may be made possible अब यह देखिए बड़े लिवल पे हम idea और issue को discuss कहां पे करते ह हैं यह देखिए मैंने आपको बताये था ना जो seminar होता है seminar छोटे सितर पर होता है और conference चुछ सम्मेलन जो होता है समयलन बड़े लेवल पर होता है ठीक है समयलन के अंदर क्या होता है जैसे कई वार समयलन आपने सुना होगा कि वहाँ पर सभाह हो रही है बड़ा समयलन हो रहा है तो समयलन के अंदर हजारों लोग भी हो सकते हैं कितने भी हो सकते हैं वहां पर हम आइडियाज और इसु को discuss करते हैं ठीक है तो वहां पर हमारा right answer क्या होगा option no 3 conference हमारा right answer होगा तो दोस्तों इस तरह चाब बिलकुल असानी से अंसर दे सकते हैं सभी किशन का जी तो मज़ा रहा है ना दोस्तों आप लोगों को वीडियो को यार लाइक कोमेंट और शेयर जरूर करना प्लस में हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बहुत से दोस्त के विडिय करना चाहें कुछ भी करना यार वस आप यह सब याद कर लेना इससे आपका बेड़ा पार हो जाएगा पहली बार में नेट ज्यार क्वालफाइब हो सकते हैं जी चली चली दोस्तों अब हमारा अगला टोपिक है रिसर्च इथिक्स इस से रिलेटिड हमारे जो भी क्यूश करती है यह निए कि हम गलत तरीके से कर रहे हैं हमारे सब्जेक्ट के अंदर online करने हैं चल्गिल का सरवे करना तो वह क्या है रिसर्च इथिक्स के खिलाफ है सोध नाथिक्ठा के खिलाफ है तो इसमें क्या क्या चीज़े हैं जो हमें ध्यान में रखनी हैं तो हमारे जो क्यूशन आते हैं दोस्तों रिशार्च एथिक्स में एक तो सिंपल यही क्यूशन आते हैं कि वहाँ पर कोई गलत तरीके से काम कर रहा है तो वह आपको थोड़ा सा वहाँ पर समझना पड़ेगा और जो कीवर्ड्स है कीवर्ड्स क्या है वह मैं आपको बताता हूँ जो रिशार्च एथिक्स है वो कहां पर उप्योग किया आ जाता है problem formulation जो हम problem ले रहे हैं अपने research के लिए वो सही तरीके से लेनी है यह नहीं है कि हम ऐसे ही हमने उठा ली कहीं से भी उठा ली तो problem find out करने में problem formulation के अंदर सबसे पहले इस का उप्य होगर होता है research ethics का उसके बाद में हम बात करते हाइफो थीसिज टेस्टिंग के अंदर अब देखिए हम मानके चलते कि हमने research करने से पहले हमने यह हाइफो थीसिज बनाई कि आज कल युवा जो है बहुत ज्यादा नसा करने लग गए है लेकिन बाद में रिजल्ट में हमें यह निकल के आया वही आज कल जो युवा है वो नसा बहुत कम करने लगए तो यह उल्टी हो गई है लेकिन हम अपनी बात को सिध करने के लिए हाइफो थीसिज को अगर चेंज कर देते हैं जबरदस्ती तो वहाँ पर क्या होगा हमारा रिसर्च इथिक्स का उलंगन होगा यानि कि जो हमने हाइफो थीसिज बनाई है और उसी की टेस्टिंग हमें सही तरीके से करने है चाहिए वो गलत हो चाहिए वो चाहिए वो कैसी भी निकल के आए बाद में ठीक है वो हमें सही तरीके से कैस्टिंग करने है उसके बाद में दोस्तों डेटा कॉलेक्शन में कैसे यूज होता है मान के चलिए हमने मैंने अभी बताया ना सो लोगों का सर्वे करना है तो हमें सो लोगों के पास जाना पड़ेगा ये निये क हम घर बैठे के हमने डेटा कॉलेक्शन कर लिया घर बैठे ही सारे चीजे भर ली हमने दस हमारे फ्रेंड्स को दे दिया विचलो आप भर दो ये डेटा तो ऐसा नहीं है आगे हम बात करते हैं दोस्तों इंटर्पिटेशन इंटर्पिटेशन यानिकि जो हमने डेटा हैं गलत व्याक्या नहीं करना ही ठीक है उसके बाद हम बात करते हैं रिसर्च फाइंडिंग जो हमारी रिसर्च की फाइंडिंग आई है वही हमें फाइंडिंग वहां पे दिखानी है जो शिल्ट है, वो दिंद धिखाना उस रिजट के साथ हमें हेर फियर नहीं करने कोई भी बदला उस में हमें नहीं करना जी तो राय याइट maple इसका की वर्ण है वो रिसर्चा सिंदिंग भी हो जाएगा पांच से पहला जो question है दोस्तों हमारा ये है research ethics has a direct connection more often with which stage of research कौन सी stage के अंदर हमारा research ethics उपयोग होता है वो हमें बताना है मैंने आपको keyword बताए थे वो keyword हम देखते हैं कहां कहां पे use हो रहे हैं ये देखिए defining and delimate of the scope of research नहीं इसके हमने बात नहीं की थी problem formulation इसकी बात की थी ना ठीक है and report of research finding ये देखिए research finding की बात की थी हमने और problem formulation इन दो की बात की थी थी ठीक है तो option दो ये बिलकुल सही है दोस्तों इन दोनों keyword की बात की थी ये दोनों keyword हमें यहाँ पे मिल गए तो right answer इसका यहीं पे इसका answer हो जाएगा option two इसका right answer है और answer यहाँ पे देख भी लेते जी बिलकुल सही है दोस्तों right answer इसका option number two है जी और दोस्तों आप ना जितने भी question है आप old year question paper करके देखना और जो keyword में आपको बता रहा हूं क्या वो keyword use हो रहे है या नहीं हो यह भी आप मेरे को बताना चलिए अगला जोकेशन दोस्तों उसको हम देखते है निमल खित में से कौन सा सोध नैतिकता का मुद्दा हो सकता है उसके बारे हम बात करते है इसमें कौन सा मुद्दा हो सकता है यह देखिए यहाँ पे keyword find out कीजिए keyword find out कीजिए choice of sampling technique नहीं reporting of research finding यह आगे न हमारा research finding यह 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 देखिए research finding तो इसका right answer क्या हो जाएगा दोस्तों option 4 इसका right answer हो जाएगा जी तो इस तरह से बिलकुल असानी से question को आप कर सकते हैं अगला question है दोस्तों हमारा the issue of research ethics is a pertinent at which are the following stage of research words कहां कहां पे हमारा यह use होता है वो हमें बताना है रिसर्च ethics research की कौन सी stage में अब यह देखिए इसमें हम find out करते हैं वही हमारे keywords तो इसमें देखते हैं यह देखिए data collection data analysis report of research of finding and result यह देखिए यहां पे आ गया हमारा option number four इसका right answer यहां पे हो जाएगा जी तो यहां पे और हम इसका keyword है यह हमें मिल गया तो इस तरह से आप बिल्कुल उसानी से question को कर सकते हैं दोस्तों आ रहा ना मज़ा आ रहा ना तो दोस्तों अगर आपको मज़ा आ रहा है यार तो वीडियो को लाइक कीजिए कोवेंट कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए जी चलिए अगला जो किशन है दोस्तों अगले किशन को हम देखते हैं the issue of research ethics became relevant in which of the following stage of research और यह किशन आप नीचे देख सकते हैं 2 December 2019 को किशन आया हुआ है और इसमें हम वही देखते हैं हमारे कीवड कौन कौन से उन कीवड को हम find out करते हैं देखी यहाँ पे है hypothesis testing यह बात हमने की थे न hypothesis testing की और उसके बाद में data analysis and interpretation यह दोनों की हमने right answer हो जाएगा B और sorry C और D C और D इसका right answer यहाँ पे हो जाएगा और right answer इसका यहाँ पे देख भी लेते हैं इसका right answer क्या होगा right answer इसका option 3 है दोस्तो C and D अच्छा अब कई दोस्त इसके अंदर एक चीज और कह सकते हैं कि problem selection के अंदर भी हमने इसकी बात की थी की थी ना तो इस हिसाब से इसका answer होना चाहिए A C D इसका right answer होना चाहिए लेकिन दोस्तों तीनों का combination यहाँ पे दिया हुआ है यह नहीं UGC ने तो हम क्या करे तो इसमें से जो option दिया है उस से हिसाब से हमारा right answer क्या होगा C और डी इसका right answer हो जाएगा तो दोस्तों छोटे-छोटे keywords को हमें ध्यान में रखना है यहां से आप बिल्कुल असानी से question को कर सकते हैं देखिए आगे फिर आगे हमारा the problem of research ethics is concerned with which aspect of research activity कौनशी activity के साथ हमारा research ethics जुड़ा हुआ है evidence-based research reporting research reporting की बात की थी हमने है ना तो right answers का यहां पर हो जाएगा यह दोस्तों तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से question को कर सकते हैं और आगे फिर से हमारा question आ गया यार इसका तो answer मैंने दिखा दिया इसका answer आप से पूछना ना पहले मैं hide कर देता हूं ताकि आगे जो हम question करेंगे उसका answer आपको दिखे ना जी चली research ethics कहां पर use होता है कौन सी area में वो हमें बताना है तो इसका यह देखिए एक तो data collection के अंदर हमारा use हो रहा था data collection के अंदर इसका उप्योग कर रहे थे हम उसके बाद में किसमें कर रहे थे data analysis में कर रहे research ethics का उप्योग और उसके बाद में किसमें उप्योग कर रहे थे यह है हमारा selecting a research problem यह देखिए यह रहा हमारा option ठीक है तो option एक तीन और छे एक तीन और छे है इसमें हाँ यहाँ पे चे आएगा दोस्तों छे आएगा यहाँ पर एक तीन छे आएगा एक तीन पांच नहीं आएगा right answers का option B होगा और answer मैं आपको दिखा भी यह देखिए option इसका B है और यहाँ पर 5 की जगे 6 आएगा दोस्तों यहाँ पर मैं कल बना रहा था यह जब question अलग-लग कर रहा था तो वहाँ पर 6 था गलती से यहाँ पर 5 लिखा गया जी और इसे कल भी मैं सोच रहा था सही करना है लेकिन ध्यान में नहीं रहा जी यह 6 आएगा 1,3 और 6 इसका right answer यहाँ पर हो जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से question को कर सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली और मैं आपको फिर से दावे के साथ कहता हूँ अगर आप इस तरह से paper first और paper second दोनों की त्यारी करते हैं तो आपका net और jrf qualify हो सकता है पहली ही वार में और paper first की guarantee हमारी है हम आपको jrf दिलवा के रहेंगे आपको सिर्फ एक चीज़ करना है आपको हमारा paid course जोइन करना है उसके अंदर all 10 unit के study notes दे रहे हैं वीडियोज दे रहे हैं और topic wise, sub topic wise question आपको दे रहे हैं ये pdf जो अभी आप पढ़ रहे हैं हमारे app के अंदर आपको paid course में मिल जाएगी ठीक है तो आप जल्दी से जल्दी वीडियो description box में link दिया हो वहाँ से आप इस course को join कर सकते हैं और course की fees कोई ज्यादा नहीं है दोस्तो course की fees 500 से 700 रुबेस की normal fees है जी और इसमें हम आपको live mock test भी दे रहे हैं एप के अंदर बहुत कुछ इसमें आपको मिल रहा है चलिए अगला जो question है दोस्तो ये देखिए which are the following steps in research are least vulnerable to research ethics सबसे कम research ethics का उपयोग किसमें किया जाता है ये बात ये बोल रहा है सबसे कम किसमें उपयोग किया जाता है वो हमें बताना है सबसे इसमें ये देख लिए कहां कहां पे उपयोग किया जाता है उनको छोड़ के बाकि answer आ जाएगा हमारा है ना तो इसका answer आप सभी को देना है comment box में मैं आप सभी के answer का wait कर रहा हूं मैं फिर भी थोड़ा सा बता देता हूं कहां कहां पे उपयोग होता है इसका पहले वो देखते है data collection के अंदर होता है इसका उसके बाद में हमारे option क्या रहेगी A और B हमारे option रहे गई और A और B किसके अंदर ये देखी ये रहे हमारे option 1 में है हमारे इसमें क्या पूछा हुआ है कहां पे research ethics का उपयोग बहुत कम किया जाता है जी तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल असानी से answer कर सकते हैं और एक और चीज में आपको दिखाता हूँ दोस्तों जो काफी important आपके लिए एक minute सभी shift के जो किशन आये हुए हमारे 2012 से 23 तक तो ये किशन आप कर सकते हैं एक important चीज में आपको दिखा दिता हूँ यहाँ पर जो काफी important है आपके लिए जो कथन अभी कथन के question ये देखिए 2021 में जो question आये हैं वो भी हमने इसके इंदर include कर रखे और अभी हमारे पास 2022 के question भी आगे वो भी इसके इंदर include कर देंगे इसमें जो not matter ये बताओ ये क्या बात सही कहरा है क्या है ये कहरा है कि जो data analysis है वो एक technical career है इसके अंदर research ethics का उप्योग नहीं होता research ethics का कोई मतलव देखा था data analysis और research finding देखा था न हमने तो data analysis के अनदर उप्योग होता है न हमारा होता ना research ethics yes तो इसकी जो statement one है दोस्तो वो false हो जाएगी इसकी statement one जो है वो गलत है तो right answer इसका क्या होगा option four हो जाएगा कथन एक ऐ सकते है लेकिन कथन दो वो सकते है इसका right answer यहाँ पे देख भी लिए ते है यह देखे दोस्तो right answer इसका option four बिल्कुल सही है ना है ना जी yes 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 तो दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से बिल्कुल असानी से कर सकते हैं और वस थोड़ा सा ध्यान देने की आउ सकता है आप लोग अभी तक कैसे पढ़ रहे थे थोरी पढ़ली बस रटे जा रहे थे रटे जा रहे थे समझ में आई नहीं रहा था यार यह लफडा क्या है किस तरह से हमें पढ़ना है क्या चीज हमारी एक्जाम में रिपीट हो रही है किस चीज पर हमें ध्यान देना है क्या चीज हमें छोड़नी है यह चीज आपको पता ही नहीं थी या तो थोड़ा सा इस समार्ट वे में पढ़ी है आप और मैं गैरेंटी के साथ कह रहा हूं बार बार आपका पहली बार में नेट जी आरफ क्वालिफाई हो सकता है चलिए और दोस्तों मज़ा आ रहा है ना मज़ा आ रहा आपको बार वीडियो को लाइक कोमेंट और सेर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है चलिए आगे हम और कुशन दिखाऊ मैं आपको बोर तो नहीं हो गए बोर हो गए चलिए बोर हो गए तो आप इन कुशन को करना वही यह सभी कुशन मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूँ यह सभी कुशन आप करना ठीक है यह PDF ले लेना हमारी एप के अंदर मिल जाएगी हमारी एप है निमिजनेट एप है यह एप डाउनलोड कर लेना इसके अंदर आपको सब कुश हमारा मिल जाएगा जी और दोस्तो इस एप के अंदर जो भी हमारे daily class होते है वो class के बारे में बताते है जो भी important information होते है वो देते है बहुत कुछ इस एप के अंदर फरी में हम आपको दे रहे हैं तो दोस्तो इस एप को ज़रूर डाउनलोड करना और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी इस वीडियो के बारे में जुरूर कमेंट करना और क्या हमें आगे इस तरह से और भी वीडियो जो बनाने चाहिए टीचिंग की, रिसर्च की, ICT की, कम नुकेसन की और यूनिट की अगर वीडियो बनानी है किस टॉपिक पे हमें वीडियो बनानी है, कमेंट वॉक्स में लिखिए अगली वीडियो उसी टॉपिक पे आएगी दोस्तो आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, इसके बारे में हमें जरूर बताना और एक वीडियो को बनाने में बहुत ज्यादा महनत लगती है दोस्तों और आपका एक लाइक, एक कोमेंट और एक सिर हमें बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है और हम आसा करते हैं कि आप हमारी वीडियो को लाइक, कोमेंट और सिर जरूर करेंगे Thank you दोस्तों दोस्तों NTA uses net exam 2023 को देखते वे हमने आप सभी के लिए एक special paid course launch किया है complete study course for paper first इस course में आपको क्या-क्या मिलने वाला है number 1 पे दोस्तों आपको all 10 unit study notes मिलेंगे Hindi English में number 2 पे दोस्तों आपको all 10 unit की ad free videos मिलेंगी number 3 पे दोस्तों आपको 2012 से लेके लेंगे number 5 पे दोस्तों जो सबसे unique चीज़ आपको कहीं भी नहीं मिलेंगी हमने unit में से सब topic wise question भी अलग किये हुए है जैसे कि research में हम बात करें type of research type of hypothesis type of sampling इस तरह से हम बात करें teaching में type of teaching method model of teaching इस तरह से सभी unit के सब topic wise question भी आपको नोट्स के अंदर इस दुरान दोस्तों वीडियो आपको लाइव प्लस में recorded मिलेगी जो दोस्तों लाइव क्लास लेना चाहता है वो लाइव ले सकता है और जो